Hello friends, welcome back to positive approach. This is Nitesh Bhardwaj. कैसे हो आप? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज की वीडियो जो है पूरी की पूरी रिक्वेस्टेड वीडियो है। आज की वीडियो में जो है हम ग्रेजुएशन लेवल के कुछ क्वेश्चन पढ़ेंगे और देखेंगे कि किस लेवल तक के जो क्वेश्चन है हमसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो मैंने जो टॉपिक है वो टॉपिक मैंने Matrices लिया हुआ है। Matrices के कुछ ऐसे क्वेश्चन जो ग्रेजुएशन लेवल तक जो है हमें से पूछे जा सकते हैं। तो आपको जो है एक आइडिया देने के लिए मैंने ये क्वेश्चन लेकर आया हूँ और पूरी की पूरी वीडियो रिक्वेस्टेड वीडियो है, आपकी कमेंट के ऊपर ही जो है यह वीडियो आपके लिए लेकर आया हूँ। आइए तो वीडियो को बिना वक्त गवाए शुरू करते हैं। सबसे पहला पहला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्या बोलता है पहला क्वेश्चन। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें। देखिए देखिए क्या आपको ये क्वेश्चन आते हैं, पहले इन्हें पढ़िए, वीडियो को पॉज कर लीजिए और पूरे के पूरे क्वेश्चन पढ़ लीजिए, और अगर क्वेश्चन नहीं आते तो उसके बाद जो है वीडियो को आगे देखें। ठीक है, पहला क्वेश्चन बोलता है if matrix ए जो है डायगोनल 2 3 4, ठीक है, then determinant of adjoint A is equal to option A 676, option B 586, option C 81 and option D 576। Option से हमें फर्क नहीं पड़ना चाहिए, हमें फॉर्मूलाज आते हैं, ये फॉर्मूलाज मैंने आपको करवाया हुआ है। ठीक है, देखिए क्या है, matrix ए दिया गया है हमारे पास, diagonal of matrix 2 3 4। ठीक है, मैंने आपको बताया था कि डायगोनल को ऐसे भी जो है लिखा जाता है। तो देखिए कैसे लिख सकते हैं, matrix ए कितना हो गया 2 3 4, ठीक है, यहां पर 0, क्योंकि हमें पता है diagonal matrix वो होता है जिसके नॉन डायगोनल, जो डायगोनल एलिमेंट होते हैं वो जीरो नहीं होते। ठीक है, ये दिए गए हैं diagonal matrix हमारे पास। हमसे पूछा गया है कि डिटर्मिनेंट ऑफ एडजॉइंट ए कितना होगा। सबसे पहले हमें क्या देखना है, इसका ऑर्डर। ऑर्डर क्या है matrix का, किस ऑर्डर का है ये, देखिए थ्री बाय थ्री का है, तो ऑर्डर कितना है इसका 3। ठीक है, तो क्या formula होता है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए की power n minus one. Determinant of adjoint A का formula क्या होता है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन, जहां पर एन क्या है, एन है ऑर्डर ऑफ matrix, एन क्या है ऑर्डर ऑफ matrix. हो गया सिंपल। डिटर्मिनेंट ए निकालिए, टू थ्री जार सिक्स, सिक्स फोर जार twenty four की power n minus one, N कितना है three, three minus one two, कितना आ गया ट्वेंटी फोर का स्क्वायर फाइव हंड्रेड सेवेंटी सिक्स। तो ऑप्शन डी देखिए, ऑप्शन डी जो है हमारा राइट आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन क्या है, If A matrix equal to two minus two दिया गया है देन ए इज, ए क्या है, Idempotent matrix है, nilpotent matrix of index two, nilpotent matrix of index three या नन ऑफ दिस। ठीक है, तो इसको सॉल्व करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि Idempotent क्या होता है, nilpotent of index two, nilpotent of index three क्या होता है, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स क्या होता है, इनवर्स मैट्रिक्स क्या होता है। तो ये सारी डेफिनेशन जो है हमें आनी चाहिए। मैट्रिक्स ए क्या दिया गया है, देखिए मैट्रिक्स ए दिया गया है two minus two minus four minus one three four and one minus two minus three. ठीक है, सबसे पहले देखिए Idempotent क्या होता है। Idempotent की डेफिनेशन क्या होती है, देखिए अगर कोई मैट्रिक्स Idempotent होगा तो ए स्क्वायर जो है ए के बराबर होगा। Idempotent की क्या डेफिनेशन है, अगर कोई मैट्रिक्स हमें हमारे पास दिया गया है तो उसका स्क्वायर जो है उसी मैट्रिक्स के बराबर होना चाहिए, तब जो है वो Idempotent होता है। ऑर्थोगोनल तो आपको पता है कि ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स क्या होता है, इफ ए ए ट्रांसपोज अगर आई हो तो मैट्रिक्स क्या कहलाता है, ऑर्थोगोनल कहलाता है। ठीक है, अब इसके बाद हमारे पास अगला ऑप्शन आता है नीलपोटेंट ऑफ मैट्रिक्स। ये भी मैं आपको बता देता हूं कि नीलपोटेंट क्या होता है। देखिए नीलपोटेंट निकालने के लिए हमें क्या करना है, ठीक है, हमें निकालना है, जैसे मान लीजिए ए है तो ए स्क्वायर निकाल दीजिए। ठीक है, ए स्क्वायर निकाल दिया, ए क्यूब निकाल दिया। ठीक है, जब ये हमारे पास निकल गया तो देखिए अगर ए स्क्वायर हमारे पास जीरो आ गया, ध्यान से दिया, अगर ए स्क्वायर हमारे पास जीरो आ गया तो ये मैट्रिक्स होगा नीलपोटेंट ऑफ इंडेक्स टू। अगर मान लीजिए ए स्क्वायर करके हमारे पास जीरो नहीं आया, ए क्यूब करके हमारे पास जीरो आ जाता है तो वो हो जाएगा नीलपोटेंट ऑफ इंडेक्स थ्री। ठीक है, तो आई होप आपको डेफिनेशन अच्छे से क्लियर हो गई होगी। चलिए चेक करते हैं। अब जब हम स्क्वायर करेंगे तो देखिए Idempotent की डेफिनेशन भी क्लियर हो जाएगी, नीलपोटेंट भी अगर जीरो आ गया तो नीलपोटेंट हो जाएगा, अगर ए ही आ गया हमारे पास तो Idempotent हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए ए स्क्वायर करते हैं, यहीं पे कर देता हूं ए स्क्वायर, करिए मल्टीप्लाई इसको, two minus two minus four minus one three four one minus two minus three, three by three के हैं दोनों, मल्टीप्लिकेशन पॉसिबल है। ठीक है, थ्री बाय थ्री का ही आएगा मैट्रिक्स। मैंने मल्टीप्लिकेशन आपको बताई थी मैट्रिक्स की मल्टीप्लिकेशन कैसे होती है, और यहाँ से नीचे वाली साइड चलते हैं, टू टू ज़ार four minus plus two minus four. ठीक है, तो सेकंड एलिमेंट क्या आएगा, देखिए कितना आया, फोर माइनस फोर जीरो तो आ गया टू। ठीक है, सॉल्व करके कितना आ गया, टू आ गया। चलिए आगे चलिए, टू टू जार माइनस फोर, उसके बाद माइनस टू माइनस थ्री, Minus two multiply by three minus six, और उसके बाद minus four minus two, four two jar eight plus eight, ठीक है, कितना आ गया है? Six plus four ten, minus ten plus eight which is equal to minus two, ठीक है, ये भी आ गया। तो आप यहाँ से देख रहे हैं कि वही मैट्रिक्स हमारे पास बन रहा है, तो मुझे लगता है कि पहला ऑप्शन ही जो हमारा ठीक है। आगे भी चेक कर लेते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। चेक करिए, two minus four minus eight, minus two plus four plus eight, I am sorry, minus two minus four minus eight, minus two minus four minus eight and four three jar twelve plus twelve, eight eight sixteen, minus का प्लस ट्वेल्व, तो कितना आ गया? माइनस फोर आ गया, ठीक है। सिमिलरली दूसरी रो चेक करिए, minus one multiply by two minus two minus three plus four minus six minus five plus four which is minus one minus one. हाँ, तो देखिए आप देख सकते हैं कि जो वैल्यू है वही आ रही है। आप इन्हें अब यहाँ पर खुद चेक करिएगा, यहाँ से बिल्कुल क्लियर हो रहा है कि ए स्क्वायर जो है हमारे पास ए आ रहा है, ठीक है। अगर देखिए ए स्क्वायर हमारे पास ए आ गया तो ये कौन सी डेफिनेशन हुई, ये हुई Idempotent matrix की। कैसा मैट्रिक्स हुआ है ये? Idempotent matrix, ठीक है। तो ऑप्शन ए जो है हमारा राइट आंसर है। तो इस तरीके से आपने चेक करना है। अगर यहाँ पर हमारे पास जीरो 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 आ जाता, ठीक है, तो ये क्या होता है, ये होता है nilpotent matrix of index two, ठीक है। I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। बस सारी बात जो है आपकी अंडरस्टैंडिंग की है, आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए क्वेश्चन की, डेफिनेशन आनी चाहिए, क्वेश्चन अपने आप जो है फिर सॉल्व हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए क्या बोलता है। Question number three, if matrix A दिया गया है this, then rank of A, ठीक है। रैंक भी आपको बता देता हूं कैसे निकाला जाता है। देखिए if matrix ए कितना है, वन टू वन दिया गया है, minus one zero two and zero one minus one, ठीक है। हमें निकालना है rank, rank of matrix. Rank क्या होता है ध्यान दीजिएगा, रैंक का मतलब होता है number of linearly independent independent row और कॉलम, कि इसमें जो है कितने रो और कॉलम ऐसे हैं जो लीनियरली इंडिपेंडेंट है। या तो आप रो चेक करेंगे या तो आप कॉलम चेक करेंगे, ठीक है। लीनियरली इंडिपेंडेंट है। देखिए यहाँ पर मैट्रिक्स ए है, क्या कोई एक दूसरे के ऊपर डिपेंड है या नहीं है? क्या मतलब हुआ, देखिए वन टू वन है, ठीक है, इसके साथ वन को ऐड कर दीजिए, कितना आ गया zero, two, two plus one three, zero one minus one, ठीक है। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर हमने जो ऑपरेशन लगाया किस पे, are to पे। Are to पे क्या ऑपरेशन लगाया, R two plus R one लगाया। तो यहाँ पर आप देखिए कि कोई भी जो रो है एक दूसरे के ऊपर डिपेंड नहीं करती, ठीक है, कोई भी रो एक दूसरे के ऊपर डिपेंड नहीं करती। तो आप यहाँ पर देखिए ये भी लीनियरली इंडिपेंडेंट, तो कितने नंबर ऑफ रोज आ गई हमारे पास, थ्री। तो इसका रैंक कितना आ गया हमारे पास, थ्री आ गया। ऑप्शन सी जो है हमारा राइट आंसर है। ठीक है, मैं इसको एक और एग्जांपल से आपको समझाता हूं ताकि आपको क्लियर हो जाए। देखिए, मान लीजिए कोई matrix ए है हमारे पास टू थ्री फोर, ठीक है, अब यहां पर है मान लीजिए वन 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 और यहां पर है टू टू टू। ठीक है, लीनियरली इंडिपेंडेंट का मतलब होता है कि एक दूसरे के ऊपर डिपेंड नहीं करती। लेकिन यहां पर आप देखिए टू थ्री फोर, ये जो लास्ट रो है ये डिपेंड कर रही है सेकंड रो पर। ठीक है, तो हम सेकंड रो लिख ली, आर थर्ड पर हम ऑपरेशन लगाते हैं कि R two minus two R one minus R three. ठीक है, आर थ्री पर हमने ये ऑपरेशन लगाया कि two R two minus R three, दो से मल्टीप्लाई करिए और इसको सब्ट्रैक्ट करिए, तो यहां पर कितना आ गया, जीरो आ गया। तो यहां से क्या पता चल रहा था कि ये जो थर्ड रो है ये डिपेंड है किसके ऊपर, सेकंड रो पर। लेकिन रैंक निकालने के लिए हमें चाहते हैं number of linearly independent term. तो यहां पर हम जीरो आ गया तो लीनियरली इंडिपेंडेंट टर्म कितनी बची, दो बची। तो इस matrix का रैंक कितना होगा, टू होगा। I hope आपको अब रैंक भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ठीक है, तो इस तरीके से जो है इन क्वेश्चन को करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या बोलता है, if matrix of non zero diagonal matrix of order three, कितना दिया गया है ऑर्डर थ्री, सेटिस्फाइंग, सेटिस्फाई क्या करता है, A square is equal to A is, तो कितने होंगे ऐसे non zero diagonal matrix, six होंगे, सेवन होंगे, एट होंगे, इनफाइनाइटली मैनी होंगे। ठीक है, देखिए कैसे करना है, पहले तो क्वेश्चन को समझिए अच्छे से, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a number of non zero diagonal matrices of order three. कोई matrix ए ले लीजिए, नॉन जीरो डायगोनल बोल रहा है ना, नॉन जीरो डायगोनल एलिमेंट, तो मान लीजिए के वन ले लिया, के टू, के थ्री, ठीक है, ये ले लिया हमने नॉन जीरो डायगोनल एलिमेंट। ठीक है, ये क्या बोल रहा है कि सेटिस्फाई कर रहा है A square is equal to A को। क्या सेटिस्फाई कर रहा है कि ए स्क्वायर जो है ए के बराबर है, तो इसका ए स्क्वायर क्या निकलेगा, देखिए K one square zero zero zero, K two square zero zero zero, K three square. ठीक है, तो ये क्या बोल रहा है कि ये सेटिस्फाई क्या करे, A square is equal to A, तो ए के बराबर होगा। इस यहां से क्या इंप्लाइज हो रहा है कि के वन स्क्वायर किसके बराबर होगा, के वन के, के टू स्क्वायर किसके बराबर होगा, के टू के, के थ्री स्क्वायर किसके बराबर होगा, के थ्री के। बस आपको अंडरस्टैंड करना है कि क्वेश्चन हमसे कह क्या रहा है, क्वेश्चन अपने आप सॉल्व हो रहा है। देखिए यहां से क्या अप्लाई हो रहा है कि K one square minus K one is equal to zero, similarly in both case में यहां से क्या आएगा, के वन कॉमन आ गया, K one minus one is equal to zero, तो यहां से के वन की वैल्यू क्या आई, के वन आया जीरो और वन। सिमिलरली के टू कितना आ जाएगा, जीरो और वन, सिमिलरली के थ्री कितना आ जाएगा, जीरो और वन। ठीक है, अब ध्यान दीजिए, के वन के लिए भी दो वैल्यू आ रही है, के टू के लिए भी दो वैल्यू आ रही है और के थ्री के लिए भी दो वैल्यू आ रही है। तो टोटल नंबर ऑफ वेज कि किस तरीके से जो है अरेंजमेंट होगी यहाँ पर डायगोनल एलिमेंट में, क्योंकि इसको फिल करने के भी दो रास्ते हैं, इसको फिल करने के भी जीरो और वन है और इसको फिल करने के लिए भी जीरो और वन है। तो टोटल नंबर ऑफ वेज कितना आ गया, two raise to power three, कितने आ गए, एट वे से, ठीक है, एट वे से आ गए, क्योंकि यहाँ पर zero one zero one zero one हो सकता है। अब ध्यान दीजिए एट तो आ गया, ध्यान दीजिए अगर यहाँ पर मान लीजिए जीरो हो जाता है, यहाँ पर भी जीरो हो जाता है, यहाँ पर भी जीरो हो जाता है और यहाँ पर भी जीरो हो जाता है, ठीक है, क्योंकि पॉसिबिलिटी है जीरो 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 आ गया, तो ये केस जो है हमारे नहीं चाहिए, क्योंकि ये diagonal matrix नहीं होता, वो जीरो मैट्रिक्स बन गया हमारे पास, ठीक है। तो जीरो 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 यहाँ पर नहीं होना चाहिए, इस केस को हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे टोटल केसेस से, तो कितना आ गया, सेवन आ गया। तो total number of non zero diagonal matrix of order three जो सेटिस्फाई करता है ए स्क्वायर इक्वल टू कितने आ गए, सेवन आ गए, ठीक है। तो ऑप्शन बी जो है हमारा राइट आंसर है। I hope question आपको अच्छे से समझ आ गया होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हाँ, को बहुत से स्टूडेंट मुझे बोलते हैं कि आपकी वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं आती, तो my dear friends उसके लिए आपको बेल आइकन को जो है प्रेस करना पड़ेगा और इनेबल करना पड़ेगा नोटिफिकेशन को मेरी पूरी सभी वीडियो के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, if A is the orthogonal matrix of order three, क्या है ए, क्या है हमारे पास, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स है। आपको जो है हर एक चीज की डेफिनेशन जो है कंप्लीट याद होनी चाहिए। ऑफ ऑर्डर थ्री, ऑर्डर कितना है, थ्री ऑर्डर का है। Then determinant of adjoint two A, देखिए कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, determinant of adjoint two A कितना होगा हमारे पास, ध्यान दीजिएगा। ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स क्या होता है, A A transpose is equal to I, order कितना दिया गया है, थ्री दिया गया है, तो मैं इसे एन से डिनोट कर रहा हूं, N is equal to three. हमें पता है डिटर्मिनेंट ऑफ एडजॉइंट ए कितना होता है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन, ठीक है। ये formula हमने पढ़ा हुआ है, अभी एक आपको नया formula बता रहा हूं, ध्यान दीजिए। Determinant of adjoint two A का formula क्या होगा, two raise to the power n, n क्या है, ऑर्डर, ठीक है, मॉड ऑफ ए की पावर की पावर होल की पावर एन माइनस वन, ये formula है। और ये एक चीज मैंने आपको पहले बताई थी, अगर मैट्रिक्स ऑर्थोगोनल दिया गया हो, ए ए ट्रांसपोज होता है आई, यहां से क्या इंप्लाइज होता है, जो डिटर्मिनेंट ए आएगा वो कितना आएगा, प्लस माइनस वन, ठीक है। ये मैंने आपको अपनी प्रीवियस वीडियो में ऑलरेडी बताया हुआ है। अगर मैट्रिक्स ए ऑर्थोगोनल होता है then determinant ए होता है प्लस माइनस वन, ठीक है। अब बिल्कुल इजी है, सब्सटीट्यूट करिए value, two raise to the power n कितना है, थ्री, डिटर्मिनेंट ए ऑर्थोगोनल है मैट्रिक्स, डिटर्मिनेंट ए होगा plus minus one, plus minus one, ठीक है, की power n minus one, three minus one का स्क्वायर। अब चाहे प्लस का वन हो माइनस का वन हो, उसका स्क्वायर हमेशा प्लस वन ही रहता है, ठीक है, which is equal to two raise to the power cube की power square, two two jar four two jar eight, eight square which is equal to sixty four, ठीक है। तो देखिए ऑप्शन डी, ऑप्शन डी जो है हमारा राइट आंसर है। तो आई होप आपको जो है क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गए होंगे कि किस तरीके के क्वेश्चन जो है एग्जाम में ग्रेजुएशन लेवल से पूछे जा सकते हैं। इसी तरह के और वीडियो के लिए बने रहिए मेरे चैनल positive approach के साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।